नमस्कार अदाप्स स्रिकाल दोस्तों बिग बॉस सीजन सोला के घर के अंदर आज के वीकेंड के वार के एपिसोड में स्पेशल गेस्ट बन कर आने वाली है टीवी इंडस्टी की क्वीन एकता कपूर जो की बहुत दिनों से ये खबर निकल कर सामने आ रही थी कि एकता जो है एक बहुत बड़ा ओफर देंगी लास्ट इयर की तरह जिस तरह से लास्ट इयर एकता कपूर ने तेजस्वी प्रकाश को ओफर दिया था उसी तरह का ओफर देंगी इस बार ओफर भी देते वे नजर आएंगी दोस्तों लेकिन प्रियंका चहर चौधरी को नहीं जी बलकि एक तक अपूर ने निम्रित कोर अलुवालिया को जो है साइन कर लिया है एक बहुत बड़ा ओफर जो है निम्रित कोर अलुवालिया को एक तक अपूर ने दिया है क्या है बात क्या है पूरी खबर चलिए आपको बताते हैं दोस्तों आज की खास रिपोर्ट में ले आपको बताते हैं आज के खास रिपोर्ट में यही सारी की सारी बात सबसे पहले आपको बताना चाहते हैं दोस्तों प्रियंका चहर चौधरी जो है यहाँ पर एक तक अपूर की हिरोईन नहीं बनेंगी यह ख़बर जो है पूरी तरह से कंफॉर्म हो चुकी है एक खास सोसेस ने हमें बताया कि एक तक अपूर निम्रित कौर अलुवालिया को लव सेक्स एंड धोका 2 के लिए साइन कर लिया है यह बड़ी बात जो है वो निकल कर सामने आ रही है दोस्तों बड़ी खबर जो है यही निकल कर सामने आ रही है लाव सेक्ष एंड धोका जो की जिनकी डिरेक्टर है दिबाकर बनर जी जो की एक नैशनल आवार्ड विनर है उनके साथ एक तक अपूर जो है पहुँचने वाली है आने वाले अपकमिंग एपिसोड में और वो निम्रित को और अलुवालियों क यहाँ पर चांदी ही चांदी हो गई क्योंकि एक तक अपूर के फिल्म से वो वाली वुड में डेब्यू करने चा रही है यह बड़ी बात बड़ी खबर जो है वो निकल कर सामने आ रही है तो अब यहाँ पर यह सवाल पैदा होता है कि एक तक अपूर ने प्रियंका चाह चाहर चौधरी को क्यों नहीं लिया प्रियंका चाहर चौधरी हिरॉइन भी है प्रियंका चाहर चौधरी आक्ट्रेस वो भी बड़ी आक्ट्रेस है टीवी इंडस्ट्री की और उनकी फिगर उनकी साइश सब चीद जो है वो बलकूल perfect है हिरॉइन material है लेकिन एक तक दोस्तों कमेंट्स के तुरू आप हमें जरूर बताएं और वैसे भी प्रियंका और निम्रित की जो लडाई चल रही है शुरू से डेवन से वो भी मतलब आगे अब और जादा जो है वो बढ़ते वे नजर आ सकती हैं एक तकपूर के आने के बाद और इस पर आप क्या कहना अच्छा हैंगे दोस्तों कमेंट के तुरू आप हमें ये बाद जरूर बताएं और अगर अभी तक आपने हमारी यूटूब चानल क्विक टीवी नूज को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो सबसे पहले क्विक टीवी नूज को आप सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन के घंटे को नहीं दबाया है दोस्तों तो बेल आइकन के घंटे को आप जरूर दबा लें